Myra Fashion, Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
नमस्कार, मैं मोहितेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV INDIA. राजस्थान के कोटा में जेके लोन अस्पताल में नवजातों की मौत का सिलसिला नहीं थम रहा है। कोई बच्चों की मौत का गम बना रहा है तो कोई अपनी सियासत की रोटियां पका रहा है। सरकार एक दूसरे से सवाल जवाब करने में जुटी हुई है, मगर कोई इन मौतों को नियंत्रण कैसे किया जाए इसकी बात नहीं कर रहा है। वहीं दूसरी ओर कोटा में मच रहे हड़कंप के दौरान कांग्रेस आलाकमान से सोनिया गांधी ने सचिन पायलट से मामले की रिपोर्ट तलब की है। इसके साथ ही बीते शनिवार बूंदी के सरकारी अस्पताल में सात माह का एक मासूम और अस्पताल में ही भर्ती मासूम की मां दोनों की ही मौत हो गई है। और अब इस मौत पर भी परिजनों ने डॉक्टरों पर गलत ब्लड चढ़ाने का आरोप लगा दिया है। प्रदेश में डॉक्टरों से मारपीट होने पर पूरे राजस्थान के डॉक्टर एकजुट तो हो जाते हैं, लेकिन जब धरती के भगवान कहे जाने वाले डॉक्टर की गलती की वजह से किसी मासूम की मौत हो जाए तब क्या किया जाए, ये बड़ा सवाल अब सामने नजर आ रहा है। खैर फिर कोटा चलते हैं, क्योंकि शनिवार को केंद्रीय दल के साथ साथ उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट भी कोटा पहुंचे और अधिकारियों से रिपोर्ट तलब की। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कोटा के जेके लोन अस्पताल जैसे विकट हालात सिर्फ वही नहीं बल्कि पूरे राजस्थान के हैं। सूबे में एक भी सरकारी अस्पताल में बच्चों का सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर नहीं है। इसके साथ ही जिन अस्पतालों में बच्चों का इलाज होता है वहां के 44 वेंटिलेटर के साथ 1430 वार्मर भी खराब पड़े हैं। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक प्रदेश में हर साल 28 दिन से कम उम्र के 34,000 से अधिक बच्चे दम तोड़ देते हैं। यदि एक वर्ष तक की उम्र में जाएं तो ये आंकड़ा 41,000 से भी अधिक चला जाता है। और ये आंकड़ा आने की वजह दम तोड़ चुके वेंटिलेटर, खराब वार्मर के साथ ट्रेन स्टाफ नहीं होना बताया जा रहा है। वहीं प्रदेश भर में 1430 वार्मर खराब हैं। प्राप्त जानकारी के मुताबिक हर उम्र के 1490 बच्चे हर सप्ताह दम तोड़ रहे हैं। खराब वेंटिलेटर के आंकड़ों की बात करें तो बीकानेर में 6, अजमेर में 4, भरतपुर में 5, जयपुर में 6, जोधपुर में 7 और उदयपुर में 5, कोटा में 11 वेंटिलेटर खराब पड़े हैं। इसके साथ ही प्रदेश में 450 से अधिक आईसीयू बेड, वेंटिलेटर सहित अन्य तमाम सुविधाओं की जरूरत सरकारी अस्पतालों को है। लेकिन फिर भी गहलोत सरकार कहती है कि सूबे में चिकित्सा विभाग में स्वास्थ्य ठीक है। अब आप ही बताएं, इन आंकड़ों के मुताबिक क्या वाकई में सूबे में चिकित्सा विभाग के हालात ठीक हैं? अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV INDIA के पेज को फॉलो करें और अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें।